अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चावल की खीर की रेसिपी। ये खीर बहुत मज़ेदार बनती है और इसे बनाने के लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए। दूध एक लीटर, चीनी एक कप, बादाम दो खाने के चमचे, पिस्ते दो खाने के चमचे, डबल रोटी की स्लाइस एक अदद, तीन खाने के चमचे या वन फोर्थ कप बासमती चावल। चावलों को मैंने पंद्रह मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था। अगर आप चाहें तो आप बॉयल राइस भी ले सकते हैं। मैंने एक डबल रोटी के स्लाइस को बिल्कुल बारीक पीस कर उसका चूरा बना लिया था। उसके बाद पतीली के अंदर एक लीटर दूध शामिल करेंगे और उसे एक बॉयल आने तक पका लेंगे। जब दूध के अंदर बॉयल आ जाएगा तो उसके अंदर एक कप चीनी शामिल कर देंगे। चीनी आप अपनी मर्ज़ी से शामिल कर सकते हैं। जितना मीठा आपको पसंद हो आप उतनी ही चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक कप चीनी को थोड़ा थोड़ा करके दूध के अंदर शामिल कर दिया था। खीर को हम हल्की आंच पे पकाएंगे और थोड़ी थोड़ी देर पे चमचा चलाते रहेंगे। भीगे हुए चावलों को ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आप इसे बारीक ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने इसे थोड़ा मोटा ही रखा था। चावल को दूध के अंदर शामिल करेंगे और उसे 10 मिनट तक बिल्कुल हल्की आंच पर पका लेंगे ताकि चावल गल जाए और हम चमचे को मुसलसल चलाएंगे ताकि हमारी खीर नीचे से लगे नहीं। 10 मिनट के बाद जब खीर गाढ़ी होना शुरू हो गई थी और चावल गल गए थे तो उसके अंदर मैंने डबल रोटी का चूरा शामिल कर दिया था। जैसे ही आप डबल रोटी का चूरा खीर के अंदर शामिल करेंगे तो वो गाढ़ी होना शुरू हो जाएगी। मैंने आँच को बिल्कुल हल्का रखा था और उसे मैंने मिक्स कर लिया था। अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर खोया भी यूज़ कर सकते हैं। जब डबल रोटी खीर के अंदर मिक्स हो गई थी तो उसके अंदर मैंने एक खाने का चमचा पिस्ता और एक खाने का चमचा बादाम शामिल कर लिया था। अगर आपको सफ़ेद खीर पसंद है तो आप इसे इस वक्त ही सर्व कर सकते हैं। एक फ्राइंग पैन के अंदर आधा कप चीनी शामिल करेंगे और उसे बिल्कुल हल्की आंच पर पिघला लेंगे। ख्याल रखिएगा, अगर आप इसे तेज़ आंच पर पिघलाएंगे तो चीनी जल जाएगी और खीर में उसका फ्लेवर बहुत बुरा आएगा, वो बिल्कुल जला जला सा आता है।
खीर का चूल्हा बिल्कुल हल्की आंच पर रखेंगे और उसके अंदर कैरेमल शामिल कर देंगे और चमचे को तेज़ तेज़ चलाना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से इसके अंदर ऑरेंज कलर आता है। अगर कैरेमल खीर में जमना शुरू हो जाए तो हल्की आंच पर चूल्हे को जला के रखें, वो ख़ुद ब खुद हल हो जाएगा। बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार सी chawalon ki kheer तैयार है। ये बिल्कुल bazar jaisi बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें।